की स्थिति क्या रही आपकी?
पारिवारिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं है तो मतलब भाई भी नहीं है तो पापा के कुछ हेल्प करना पड़ता है, पापा की तबीयत ठीक नहीं रहता।
और बात हम जानना चाहेंगे सर कि हर साल कॉमर्स में हाईएस्ट रिजल्ट क्यों आया?
मतलब उसका जो भी सिलेबस है उसकी हर मतलब कोई भी पार्ट ऐसा नहीं था जो हम छोड़े थे वो।
अच्छा इधर जिन्होंने 460 अंक स्कोर किया है। सर हैं, सर से पहले हम ही जानेंगे। सर ये बताइए कितने बच्चों ने इस बार पार्टिसिपेट किया था ट्वेल्थ के एग्जाम में?
देखिए अपने इंस्टीट्यूट से तो लगभग सब अच्छा पूरे बिहार में सोलह लाख अड़तालीस हज़ार बच्चों ने पार्टिसिपेट करा था मतलब एग्ज़ाम दिया था सोलह लाख अड़तालीस हज़ार।
नहीं, टोटल पूरे बिहार में। अच्छा, अलग अलग संकाय की बात करें तो?
हाँ उसमें अ, मतलब अलग अलग था। एग्जैक्ट डेटा तो मुझे नहीं पता है लेकिन साइंस में कुछ होंगे कॉमर्स में कुछ होंगे आर्ट्स में कुछ होंगे। सबसे ज़्यादा बच्चे आर्ट्स रहने हुए थे।
अच्छा, पहले रिजल्ट इतना कम आया करता था, इस बार कि, कितना कितना परसेंट आया हुआ है अलग अलग सब्जेक्ट में, थोड़ा कुछ बताइएगा।
देखिए कहने का मतलब है लगभग 80 परसेंट के आसपास तो सब में आंकड़ा है आपका। 80 percent seventy nine percent eighty two percent तक अलग अलग संकायों में गया है। पहले का होता था क्या कि पहले सीबीएसई पैटर्न पे एग्ज़ाम नहीं हुआ करते थे, ना सीबीएसई पैटर्न पे कॉपियाँ जाँच की जाती थी। तो जैसे पहले एग्ज़ाम हुआ करता था तो सीबीएसई में स्टेप वाइज मार्क्स भी दिए जाते थे। जैसे कि आपका क्वेश्चन अगर 50 परसेंट आपने आंसर करा है तो 50 परसेंट आपको मार्क्स दे दिया जाता था। और पहले बिहार बोर्ड में क्या होता था कि अगर आपका कहीं भी एरर हुआ, गलत हुआ तो पूरा आपको शून्य अंक दिया जाता था। फिर बिहार बोर्ड ने ये सीबीएसई वाला पैटर्न लागू कर लिया कि आपको स्टेप पर भी आपको मार्क्स दिए जाएँगे। तो आजकल जो भी बच्चे अगर सोल्यूशन कर रहे हैं, उनका स्टेप वाइज भी अगर अच्छा जा रहा है तो उनको अंक दिए जा रहे हैं। और यही नतीजा है कि पहले की अपेक्षा आजकल ज़्यादा बच्चे स्कोर कर रहे हैं।
अच्छा, हमारे साथ बिहार टॉपर हैं, अब हम इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि कैसे इन्होंने चार सौ सड़सठ अंक स्कोर किया। ये बताइए, पूरा किताब चाट गए थे कहा कि इतना नंबर स्कोर कर लिया?
हाँ मतलब पूरा लाइन बाय लाइन पढ़े।
अच्छा, ये पर घबराती नहीं ना, पहली बार माइक पे बोल रही हैं तो घबराइएगा नहीं, भाई समझ के पूरा फ्रैंक होके बोलिएगा।
नहीं
कैसे स्कोर कर लिया आपने?
जैसे बुक का हर लाइन लाइन मेरा मतलब पढ़ा हुआ है, उसके बाद ग्रामर पर पूरा फोकस था, जो भी मतलब सिलेबस था उसकी हर सिलेबस पे मतलब मेरा पूरा फोकस था। ये नहीं कि कोई पार्ट छोड़ दिए, ऐसा नहीं, हर पार्ट पे मेरा मेहनत था।
इंग्लिश में 95 परसेंट कैसे आ गया?
मतलब उसका जो भी सिलेबस है उसकी हर मतलब कोई भी पार्ट ऐसा नहीं था जो हम छोड़े।
अच्छा, ये बताइए, ये सब जो बच, छोटे छोटे बच्चे हैं <clears throat> इन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे, कैसे तैयारी करिए सब कि आपके जैसे स्कोर कर पाए?
जैसे जो भी मतलब इंग्लिश का सिलेबस है उस पर हर पे फोकस होना चाहिए। कोई भी पर्सन ये नहीं होना चाहिए कि हम ये छोड़ दिए, ऐसा नहीं, क्योंकि अगर हम एक भी पर्सन छोड़ते हैं तो हमारा नंबर काफ़ी हद तक गिर जाता है। और बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे क्लास में टेस्ट होता है तो उसमें कम नंबर आ जाता है तो हम अपसेट हो जाते हैं, ऐसा नहीं, उससे हमें कुछ सीखना चाहिए। क्योंकि मेरा भी टेस्ट होता था तो काफ़ी कम नंबर आता था, लेकिन हम उसे सीखते गए और आखिरकार मेरा ही हाईएस्ट नंबर हो गया मतलब।
अच्छा, आप तो पटना बोर्ड में जाके टॉपर वेरिफिकेशन दे के आई हुई हैं, इंटरव्यू दे के आई हैं, तो हम भी तो कुछ क्वेश्चन कर सकते हैं, आप जवाब आसानी से दे देंगे।
हाँ, पूछ सकते हैं।
गुलेरी जी का पूरा नाम क्या है?
चंद्रधर शर्मा गुलेरी।
कामायनी किनकी रचना है?
जयशंकर प्रसाद की।
रामधारी सिंह दिनकर की कुछ रचना के बारे में बताइए।
उर्वशी और अर्धनारीश्वर।
अच्छा, ये कुछ खंड का नाम बताइए, काव्य खंड के बारे में कुछ काव्य खंड का नाम बताइए ना।
क्या बोलते हैं करवक और उसके बाद पद है और उसके बाद क्या बोलते हैं तुमुल कोलाहल कलम है फिर पुत्र वियोग।
अच्छा सर, ये बताइए, इतना स्कोर कैसे छात्र कर ले रहे हैं इस बार?
देखिए, अब अगर पर्टिकुलरली इंग्लिश का बात करेंगे तो बिहार बोर्ड का जो सिलेबस है, ज़्यादातर जो बिहार के बच्चे होते हैं वो सिलेबस पे ज़्यादा फोकस करते हैं। जैसे बिहार बोर्ड में दो टाइप के स्टूडेंट होते हैं नॉर्मली, एक होते हैं जो समझ के चीज़ों को लिखना जानते हैं और दूसरे होते हैं कि अच्छा इतना नहीं समझे तो इतना हम रटिए जाएंगे। तो दोनों तरीका का अब बच्चे जो है दिमाग लगाते हैं और पूरा टू द पॉइंट उनका होता है कि सर जी हम लोग सिलेबस ही पढ़ेंगे और सिलेबस से एक्स्ट्रा वो जाना नहीं चाहते हैं। अब जो बच्चा साल भर अगर अपने सिलेबस पे फोकस करता है, एक एक चीज़ को अगर अच्छे से पढ़ता है, तो उसका स्कोर वाजिब सी बात है कि अच्छा होगा ही होगा। तो टू द सिलेबस ज़्यादातर बच्चे पढ़ते हैं और बाद में जा कर के फिर अपना अलग से तैयारी जो भी करना वो करते हैं।
अच्छा, एक और बात हम जानना चाहेंगे सर कि हर साल कॉमर्स में हाईएस्ट रिजल्ट क्यों आ जाता है?
जी देखिए, अब ये तो कॉमर्स में अब कैसे आप पता है, तो ज़्यादा तो तो कॉमर्स वाले लोग बता पाएंगे, क्योंकि हम लोग तो लैंग्वेज पढ़ाते हैं तो हिंदी इंग्लिश में सारी बातें बता सकते हैं। अब कॉमर्स में ज़्यादा आने के पीछे बच्चे हो सकता है उनके लिए सब्जेक्ट इजी पड़ता होगा या ज़्यादा मेहनती होते होंगे।
लेकिन हमारे समाज में तो ऐसे देखा जाता है जो बच्चे आर्ट्स लेते हैं उसी को कहा जाता है ये पढ़े वाला नहीं थे, और हर साल जब रिजल्ट आता है आर्ट्स का ही सबसे कम रिजल्ट होता है।
देखिए, कहने का मतलब है ये इतनी बड़ी नेगेटिव मानसिकता है, चूँकि आप भी हैं, आप भी एक स्टूडेंट हैं, आप भी जानते हैं कि किसी भी प्रकार के अगर सरकारी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आपको देनी है तो बिना आर्ट्स के आप दे नहीं सकते हैं, अपना उसको क्वालिफाई कर सकते हैं। और ये लोगों की मानसिकता हम ही लोग के तरफ ज़्यादा है कि ये बच्चा आर्ट्स में है तो इसको अब कम भाव दो, ये बच्चा कॉमर्स में है तो थोड़ा सा ज़्यादा भाव दो, साइंस वाला तो खूब ज़्यादा भाव दो। तो ऐसा नहीं है, लोगों की बस नेगेटिविटी। और इस बार इन बच्चों ने ये प्रमाणित कर दिया है कि हम आर्ट्स वाले भी पढ़ करके ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं। और इस बार अगर आप रक्सौल का आंकड़ा देखेंगे तो सबसे नीचे पायदान पे साइंस है, फिर कॉमर्स है और सब पे टॉप पे आर्ट्स है। चूँकि अपने यहाँ से दो बच्चियाँ जो है वो स्टेट में भी एक का रैंक है और दूसरे दोनों का डिस्ट्रिक्ट में भी रैंक है, तो दोनों आर्ट्स के स्टूडेंट हैं।
ये जो छोटे छोटे आपके भाई बहन हैं, इन सबको जब हमारे जाने के बाद समझाइएगा कि कैसे तैयारी करें और कैसे पढ़ाई करें कि अच्छा से अच्छा स्कोर से किए। जैसे कि कुछ लोग बताते हैं कि आपकी दुकान है, आप दुकान चलाती हैं, दुकान चला के फिर पढ़ाई करती हैं, तो कैसे ये सब मैनेज की, कैसे पारिवारिक स्थिति क्या रही आपकी?
पारिवारिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं है तो मतलब भाई भी नहीं है तो पापा के कुछ हेल्प करना पड़ता है, पापा की तबीयत ठीक नहीं रहता है तो तो ज़्यादा दिन में मतलब मेरा पढ़ाई नहीं हो पाता था तो मेरा एक टारगेट फिक्स होता होता था, चाहे वो रात को मतलब पढ़ते पढ़ते चार या साढ़े चार क्यों ना बज जाए, उसको कंप्लीट करके ही सोते थे।
पढ़ने की आपकी क्या तरीका थी, कैसे पढ़ाई करते थे आप?
एक टारगेट होता था कि आज इतना मुझे कवर करना है और उतना करके ही मतलब उसको छोड़ते थे, थोड़ा बहुत बाकी रह जाता था तो फिर उसको कल उसको भिड़ के करते थे।
मतलब टारगेट ले लेते थे कि इसको कंप्लीट करेंगे तभी छोड़ेंगे।
हाँ, और बहुत बार ऐसा हुआ है कि दुकान पे भी बैठ के पढ़ना पड़ा है, रास्ते में चलते हुए भी पढ़ना पड़ा है। जैसे सात बजे मेरा ट्यूशन होता था, बिस्तर पे सोने पे ठंडा के दिन में ज़्यादा मतलब देर तक सोए रह जाते थे, जिसकी वजह से कुर्सी पर ही सो जाते थे तो जल्दी नींद खुल जाता था।
अच्छा, अंतिम सवाल जानना चाहेंगे, जब बोर्ड से फोन आया टॉपर वेरिफिकेशन के लिए, क्या रिएक्शन था उस समय?
हमको पहले लगा कि फेक है तो फिर हम सर के पास आए और फिर चंदन सर पूरा उसका मतलब पता लगाए तो लगा कि हाँ सच है ये।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अंत में बस इतना ही कहूँगा कि ये बस एक कागज़ का टुकड़ा मात्र है, ये टुकड़ा आपका भविष्य का निर्धारण नहीं करता है। बहुत ऐसे छात्र हैं जो टॉप कर कर के सड़कों पे टहल रहे हैं और बेरोजगार पड़े हुए हैं। तो आप सब अच्छे से तैयारी करें और जितने बच्चों ने टॉप किया है उन सबको बधाई है, जो नहीं कर पाए हैं उन्हें भी बधाई है। और सबसे है कि अच्छा से तैयारी करें। इन सारे छोटे बच्चों को भी कहेंगे कि आप सब भी अगली बार के रिजल्ट में टॉप करें कि फिर मुझे दोबारा यहाँ आके आप सबके इंटरव्यू करने का मौका मिले। बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे हैं rmedia, मैं हूँ आपके साथ अनमोल तिवारी।